हेलो friends, purloalokitchen में आप सबको दिल से स्वागत है। आज मैं फिर से आ गई हूँ आप सबके मनपसंद के रेसिपी लेके। आज मैं बनाने वाली हूँ egg hakka noodles. ये बहुत आसान है बनाना और खाने में भी बहुत टेस्टी है। और ये जो hakka noodles है ये बाज़ार में आसानी से आपको मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आइए शुरू करते हैं रेसिपी। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को दबा के साथ में ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि सबसे पहले आप मेरे वीडियो देख सकें। तो फ्रेंड्स आइए रेसिपी शुरू करते हैं। एक डेगची में पानी उबलने के लिए रख दिया था और उसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं और उसके बाद हम डाल देते हैं noodles को। मैंने दो noodles लिया है और इसको हम पकाएंगे दो से तीन मिनट तक, ज़्यादा नहीं पकाना है। और चम्मच से थोड़ा इस तरह से फैला देना है। अगर ज़्यादा पकाओगे तो ये टेस्ट अच्छा नहीं आएगा और फिर एक दूसरे के साथ चिपक जाएंगे। तो फिर से देखिए चेक करते हैं, तीन मिनट हो चुके हैं। ये देखिए पक गए हैं। अभी हम क्या करेंगे, इस पे इसको हम छान लेते हैं। ये देखिए ऐसे, और छानने के बाद ही हम इसको इस पे ठंडा पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे। दो बार इस तरह से हम धो लेते हैं। ये देखिए धोने के बाद हम दो मिनट रख देते हैं पानी सूखने के लिए और उसके बाद हम डाल देते हैं रिफाइंड तेल एक चम्मच और इसको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। तेल डालने से एक दूसरे के साथ नहीं चिपकेगा और बहुत अच्छी तरह से हमारा जो noodles है बन जाएंगे। तो फ्रेंड्स आइए शुरू करते हैं। कढ़ाई गर्म हो चुके हैं। अभी हम रिफाइंड तेल डाल रहे हैं। मैंने दो से तीन चम्मच रिफाइंड तेल डाल रही हूँ और इसको गर्म हो जाने देते हैं। तेल गर्म हो जाने के बाद हम इस पे डाल देते हैं एक अंडा और अंडा को हम दो मिनट तक इस तरह से हम पका लेंगे। ये देखिए ऐसे। और उसके बाद हम डाल देते हैं लहसुन और अदरक चॉप किया हुआ, बहुत छोटे-छोटे काटे हैं, और डाल देते हैं दो हरे मिर्च और इसको थोड़ा सा हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं ऐसे। ये देखिए। और फिर इसमें डाल देते हैं कुछ सब्जियां, जैसे कि मैंने गोभी लिया है और कैप्सिकम लिया है और प्याज, मैंने एक छोटा प्याज लिया है और इसको हम इस पे डाल देते हैं। चाहे तो आप इस पे गाजर, टमाटर और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं। मैं सिर्फ सिंपल बना रही हूँ तो इसलिए मैंने दो तीन ही सब्जी डाल रही हूँ। और इसको हम क्या करेंगे, अच्छे तरह से हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तीन से चार मिनट तक इस तरह से ऐसे चलाना है। ये देखिए लंबे आकार से काटा है तो ये बहुत जल्दी पक जाते हैं। ये देखिए अच्छे तरह से मिक्स हो गया है और पक गया है हमारा ये जो सब्जियां है। अभी हम इस पे डाल देते हैं noodles को।
ये देखिए, noodles डालने के बाद हम इसको चलाते रहना है। दो से तीन मिनट तक इस तरह से मिक्स अच्छे तरह से कर लेना है, हल्के से करना है। ये देखिए, ऐसे अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद हम इस पे डालते हैं रेड चिल्ली सॉस। मैं करीब एक चम्मच डाल रही हूँ रेड चिल्ली सॉस, ये देख सकते हैं। और उसके बाद हम डालते हैं ग्रीन चिल्ली सॉस, वो भी एक चम्मच डाल रहे हैं, आप अपने पसंद के डाल सकते हैं। और ये जो सॉस है ये बाज़ार में भी आपको मिल जाएंगे। और उसके बाद डालते हैं सोया सॉस, सोया सॉस भी एक चम्मच करीब डाल रही हूँ। और उसके बाद डाल रही हूँ अजीनोमोटो, ये देखिए, ये अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और फिर हम इसको सारी चीज़ों को अच्छी तरह से फिर से मिला लेते हैं। और उसके बाद हम लास्ट में डाल देते हैं थोड़ा सा नमक, तो स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। और उसके बाद अच्छे तरह से मिला लेना है। थर्टी सेकेंड तक हम इसको मिला लेंगे ताकि ये जो नमक है अंदर अच्छे तरह से घुल मिल जाए। तो फ्रेंड्स, रेडी हो गया है हमारा egg hakka noodles. आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, घर पे बना के खाइएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा। अगर ऐसे नए नए वीडियो आप देखना चाहते हैं तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और शेयर करना ना भूलिए। तो friends, thank you so much ये वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं अगले।